आज मैंने पनीर पुलाव बनाया है बहुत बढ़िया बना बहुत स्वाधिस्ट बना तो मैंने सुचा आज आप लोग साथ इसकी रेसिपी शेयर की जाए मैंने इसे रायते के साथ सर्फ किया है आप गार्लिक रायते के साथ सर्फ करें या बूदी रायते के साथ जो आपकी इक्षा हो तो शुरू करते हैं एक टेबल स्पून दही एक गाजर कटी हुई थोड़ी सी मोटी ही काटेंगे और क्यूब साइज में कटे हुए पनीर हाफ टी स्पून नमक एक टी स्पून के करीब हमने लिया है कसूरी में थी हाफ टी स्पून जीरा एक टी स्पून के करीब स्याह जीरा मिर्चा पिसा हुआ और वन पोर्थ टी स्पून के करीब मैंने गरम मसाला लिया है ये सारी चीज़ें पनीर और गाजर में मिक्स करके 10 से 15 मिनट के लिए रखना है इसमें एक टी स्पून आयल जाएगा और एक से देर टी स्पून के लगभग अद्रक लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट डालेंगे इसको मिक्स करके इडियम साइज की दो प्याज ले लिजे या एक बड़ी प्याज काटके रख लिजे ये पानी उबलने के लिए रखा है तीन चार लॉंग है तीन छोटी लाची डिड़ बड़ी लाची है पंद्रह बीज दाने काली मिर्च के हैं एक टी स्पून जीरा है दो तीश पत्ता है उबलते वे पानी में इसे डाल दिया इसमें दो टी स्पून के करीब रिफाइन डालेंगे नमकीन चावल बन रहा है तो तीन टी स्पून के करीब इसमें नमक डाल देंगे और इस उबलते वे पानी में पहले से भीगे वे चावलों को डाल देंगे और इसे दो मिनट उबलने देंगे दो मिनट उबलने के बाद गैस धीमी कर देंगे और धीमी आज पर दो मिनट पकने देंगे उसके बाद इसे इस टेनर में चान के रख देंगे चावल को बॉयल करते समय ये ध्यान रखिए कि ना तो बहुत ज़्यादा देर तक बॉयल हूँ और ना ही गैस बंद करने ही जब आपको गैस बंद करने ही दो मेट बार तो दो का चार ना हो जाए नहीं तो चावल आपके उतने अच्छे खिले-खिले से नहीं बनेंगे ये देखिए चावल मेरे उबल कर तयार हो गए है देख सकते हैं कितने बढ़िया खिल कर आए हैं ये अब इन्हें छान के रख लेना है और अब दो मेडियम साइज की प्याज आप काट लीजे ये देखिए चावल चान लिया है दो मेडियम साइज की प्याज थोड़ी सी जावित्री एक टुकड़ा दालचीनी चार पांच दाना काली मिर्श खा और दो लॉंग ये दड़के में डालेंगे और एक तेश पत्ता और पनीर और गाजर को इसमें डाल कर चार से पांच मिर्ट के लिए भूनेंगे चार से पांच मिर्ट में इसका आयल सेपरेट हो गया जब ये आयल सेपरेट हो गया तब इसमें एक कप पानी डाल देंगे पाई डालने के बाद इसमें एक उबाल आने देंगे फिर एक भारी तली का बटतन त्यार कर लेंगे उसमें सबसे पहले नेचे ये सबजी वाला मेटेरियल डालेंगे नीचे थोड़ा असा डालेंगे फिर उपर से चावल की एक लेयर डालकर बागी बच्छी हुए सबजीय को उसके उपर से डाल देंगे जब उपर से डालेंगे तो थोड़ा सा धनिया पत्ता और दो तीन चुटकी गरम मसाला उपर से स्प्रे करके दो मिनट के लिए धीमिया एक दम धीमे सबसे छोटे बर्नर पर रखेगा उस पर रखिए उसके बाद आप का पनीर पुलाओ तयार है अब आप उसका आनंद लीजे